There is a great update by the NTA right now. बहुत सारे बच्चे के मेल मेरे पास आए हैं कि सर uh, मेरे पास एनटीए की तरफ से मेल आ रहा है और ये जो मेल है आंसर uh, की के रिलेटेड है। तो आज हम पूरे लाइव डिस्कशन करेंगे क्योंकि मैंने uh, यहाँ पे लॉगिन किया है एनटीए और मैं पूरा सीक्वेंस वाइज आपको पूरा बताने वाला हूँ कि uh, आप अपने आंसर्स को चैलेंज कैसे कर सकते हैं, ठीक है, और आंसर को चैलेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसके क्या इम्पॉर्टेंट अपडेट हैं और कैसे मतलब कैसे करना है वो आ, वो आपको करना पड़ेगा। तो हम बारी बारी से पूरा करने वाले हैं। आवाज़ वगैरह सब सही है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं कि सबसे पहले हम गूगल में जाएंगे और वहाँ पे देखिए मैंने ऊपर यहाँ पे देखेंगे तो मैंने डाला है T A dot N I C dot in डाला हुआ है, ठीक है, N T A dot N I C dot in डाला हुआ है। तो आप लोग भी ऐसे डाल के डाल सकते हैं N T A dot N I C dot in और इस पर मैंने क्लिक कर दिया, आपके सामने सारा चीज़ खुलेगा बेटा। और आपको कैसे कैसे स्टेप करना है, अगर आपने अलग अलग इंस्टीट्यूट के आंसर्स मैच करे होंगे, अनअकैडमी के, एल एन के, आकाश के, और आपको टेंटेटिव कुछ आइडिया मिल जाता होगा, मतलब कि मेरे स्कोर साढ़े पाँच सौ हैं या छः सौ हैं, जो भी है, बट वो एग्जैक्टली मैच नहीं करता, चाहे किसी भी इंस्टीट्यूट का हो। अगर एनटीए ने जो अपलोड किया है वही काउंट होगा और वही मार्क्स आएंगे, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं कि इसमें सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे अचीव में जाना है, इस पर मैंने क्लिक कर दिया अचीव में। तो सबसे पहले आ रहा है कि the challenge of provisional, देखिए यहाँ लिखा हुआ है the challenge of provisional answer key display scan image O M R sheet and display of recorded response of national eligibility cum entrance exam. तो आ, मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया है, देखिए मैंने क्लिक कर दिया है, अभी खुलेगा। थोड़ा ये साइट स्लो चलता है, आप सबको तो <laughs> पता ही है इस साइट के बारे में। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इस लिंक पे तो एक नया विंडो ओपन होगा। अभी हो नहीं रहा है क्योंकि साइट बहुत ही स्लो चल रहा है, टाइम क्लिक कर रहा हूँ। अच्छा, ये पब्लिक नोटिस आ गया है। अच्छा, इसमें पब्लिक नोटिस समझ लेते हैं कि कैसे क्या है कि अगर आप किसी भी क्वेश्चन को चैलेंज करना चाहते हैं तो दो सौ रुपया लगेगा, है ना। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है टू हंड्रेड, है ना, टू हंड्रेड, और इसको ना मैं टू हंड्रेड रुपीज़ लगेगा, ठीक है, टू हंड्रेड रुपीज़ लगेंगे आंसर की। और ये नॉन रिफंडेबल है। नॉन रिफंडेबल का मतलब होता है कि आप अगर चैलेंज किसी क्वेश्चन को करेंगे तो वो रिफंड नहीं हो सकता है, मतलब आप दोबारा मांग नहीं सकते कि नहीं नहीं गलती हो गई फिर से पैसा दे दो, है ना। रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स चैलेंज दो हज़ार पर क्वेश्चंस, है ना, नॉन रिफंडेबल है। चार जून स्टार्टिंग है और छः जून तक कंप्लीट कर सकते हैं आप। लास्ट डेट आज पाँच तारीख है, तो यानी कल तक आप कर सकते हैं, ठीक है। और ये क्राइटेरिया है, ये वाला मैं ना PDF अपने ऑफिशियल टेलीग्राम के ऊपर शेयर कर दूंगा, Dr S K Singh वाले चैनल पर, है ना, Dr S K Singh वाले चैनल पे मैं भेज ही देता हूँ, तो आपको ये मिल जाएगा।
एक सेकेंड, ये देखिए मैंने भेज दिया। अगर नहीं मिलेगा तो इसका PDF डाउनलोड करके मैं भेज दूंगा आपको, है ना, वो पढ़ लीजिएगा आप। मेन मकसद है कि हमें ये जानना कि ये कैसे काम करता है। ये खुल नहीं रहा है, अगर ये खुल जाता तो मैं आपको बताता कि ये कैसे इस पे काम करना है हमें। ये नोटिस आया, रीड मोर, रीड मोर पे जाके ऐसे आ रहा है, N T dot N visit official site. Actually हाँ, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, नीचे प्रोसीजर आ रहा है। तो प्लीज़ गो टू द, इस पे जाना है, apply the answer key challenge, select the test booklet, और ये सारे पैटर्न में होंगे और ये सारी चीज़ को फॉलो कर लेना है ना, ये सारा चीज़ को फॉलो कर लेना है। ये सारा चीज़ मैं आपको ना आ, अपने टेलीग्राम के ऊपर पोस्ट कर देता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आपको ना प्रोसीजर समझाना, तो एक बार फिर से खोलते हैं और प्रोसीजर समझते हैं कि जब ये खुलेगा तो कैसे ये दिखाई देगा और कैसे आप चैलेंज कर सकते हैं, है ना। थोड़ा स्लो है क्योंकि इस समय बहुत सारे बच्चे इसको ओपन कर रहे हैं, ठीक है, बहुत सारे बच्चे इसको ओपन कर रहे हैं। ये बहुत ही स्लो है, देखो मेरा बहुत इंटरनेट फास्ट है तब भी इसकी हालत कैसी जा रही है। <clears throat> मैं एक बार इस पर क्लिक करके थोड़ा सा रुक जाता हूँ और आपसे बात करता हूँ। आ, कितने बच्चे अभी हमें लाइव देख रहे हैं? चंदू, रिया और रिया राज, मीनाक्षी, आ, आपके कितने मार्क्स लग रहे हैं कि कितने मार्क्स आ रहे हैं? ठीक है, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि ये खुल पाएगा यहाँ पे। अगर खुलता तो ज़रूर मैं आपको आ, सही से बता पाता, ठीक है, बट ये खुल नहीं रहा है, तो अगर खुलता तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता था। और वैसे भी ये बहुत ही आसान है, है ना, बहुत ही आसान है कि आप इसको बड़ी आसानी से फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो आप खुद से भी ट्राई कर सकते हैं, अगर आपको कुछ दिक्कत है तो खुद से भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, खुद से भी ट्राई कर सकते हैं। एक बार मैं फिर से इसे ओपन करने की कोशिश करता हूँ, फिर से ये ओपन करने की कोशिश करता हूँ कि अगर हो जाए तो बेटर बेटर है। नहीं हो रहा है, आप इसे ओपन करके देखिएगा, अगर चैलेंज करना चाहते हैं तो चैलेंज कर लीजिएगा, बट मुझे नहीं लगता है कि आप में से कोई बच्चा चैलेंज करता होगा। मैंने बहुत ही कम देखे हैं कि अगर आपने चैलेंज किया हो और और जैसे मान लीजिए कि आपका आंसर डी लग रहा है और आप कह रहे हैं कि नहीं मेरा आंसर डी नहीं है, सी होना चाहिए, तो एनटीए वाले बात नहीं मानते हैं। वो जिन्होंने वो रिलीज़ कर दिया है ना आंसर, वही वो मान लेंगे। तो कभी भी आपके आंसर्स को करेंगे, आपका दो सौ रुपये वेस्ट ही जाता है। मैंने अपने मतलब एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मैंने कभी सुना नहीं है। अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, <laughs> आपकी चॉइस है, है ना, हो भी सकता है क्योंकि तभी तो ऐसा प्रोसीजर होता है, बट मैंने कभी ऐसा इस टाइप का देखा नहीं है, है ना। तो मेरे हिसाब से तो शायद आपको नहीं करना चाहिए, बट अगर आप करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। और एक चीज़ और आप सबको बताना चाहता हूँ कि ऑलमोस्ट आपने कैलकुलेट कर ही लिया होगा। अगर आपके 500 से कम नंबर हैं तो आप अभी से ही बेहतर तरीके से तैयारी कर सकते हैं। और आज से ही हम लोग सीरीज़ शुरू कर रहे हैं, that is called Bhavishya batch for NEET Genesis on the YouTube channel NEET Genesis. और एक रणनीति बैच है जो कि Dr S K Singh पे चलेगा। तो एम डब्ल्यू एफ रणनीति बैच जहाँ पे हम क्लास इलेवेंथ पढ़ाएंगे, और भविष्य बैच NEET जेनेसिस पे जहाँ पे हम क्लास ट्वेल्थ पढ़ाएंगे, और दोनों को पैरेलली अच्छे तरीके से रिवीजन करेंगे और बायो को अच्छा करेंगे। तो अगर आपके मार्क्स कम हैं तो घबराने की बात नहीं है, सिर्फ ग्यारह महीना बचे हैं अगले NEET के एग्ज़ाम के लिए। तो ग्यारह महीना आप फुल डेडिकेटेड रखिए और जान फूंक दीजिए, आप बहुत अच्छा करेंगे। Thank you so much, thank you.